Everyone, welcome back to my channel. Life एक ऐसी जर्नी है जिसमें अप्स एंड डाउन्स हमेशा आते हैं। कभी कभी इतने ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स होते हैं कि हम परेशान हो जाते हैं, हमें ऐसा लगने लगता है कि life बिल्कुल सही नहीं जा रही है, life बहुत ही मुश्किल है। life में हम चाहे कितना ही प्लान कर लें, कितना ही फोकस्ड रहें, लेकिन कभी कभी ऐसी सिचुएशन आती है जिससे कि हमारी life बहुत ही मुश्किल हो जाती है। कभी ये हमारी गलती से होता है, कभी किसी और की गलती से होता है, कभी कभी इसका कोई कारण नहीं होता। जब आपकी life में ऐसी कोई सिचुएशन आए, जब आपको लगे आप अपनी ज़िंदगी में और आगे कुछ नहीं कर पा रहे हो, कुछ इम्प्रूव नहीं कर पा रहे हो, तो फिर क्या करना चाहिए, अपने आप को कैसे मोटिवेट करना चाहिए कि हम अपनी life में उस संघर्ष से बाहर आ सकें और अपनी life को वापस से सही राह दिखा सकें। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे उन सब टॉपिक्स के बारे में जिससे जो कि आपको हेल्प करेगा अपनी life की प्रॉब्लम से बाहर आके उनको फेस करने में और उसका solution ढूंढने में। तो आइए चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो। जब भी आपको लगे आपकी life में बहुत ही difficulttime आया है, सबसे पहले आप एक पॉजिटिव माइंडसेट बनाइए। आप अपने आप से ये बोलिए कि ये जो प्रॉब्लम मेरी life में अभी आई है, ये अभी आई है, इससे पहले मेरी life सही चल रही थी, आगे भी सही चल सकती है अगर मैं इस सिचुएशन से फाइट करने की हिम्मत रखूँ तो। आपका ये जो पॉजिटिव माइंडसेट रहेगा ये आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा उस सिचुएशन से बाहर आने के लिए। अगर आप अपने मन में एक नेगेटिव माइंडसेट रखोगे कि मेरी life ख़राब हो गई या मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं इस life की प्रॉब्लम से बाहर नहीं आ सकता, तो फिर आप मान के चलिए कि आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर सकते हैं। आप एक डिप्रेशन में चले जाएंगे जिससे कि आपको लगेगा अब तो कुछ हो ही नहीं सकता। अगर इसके ऑपोजिट अगर आप ये सोचना शुरू करते हैं कि ठीक है, it is just a phase, ये गुजर जाएगा और मैं हिम्मत रख के इससे पार हो जाऊंगा, तो यकीन मानिए कि आप इससे पार हो जाएंगे। एक माइंडसेट इंसान का बहुत मैटर करता है किसी भी प्रॉब्लम को ओवरकम करने के लिए और उससे बाहर आने के लिए। तो सबसे पहले जो है अपना माइंडसेट को पॉजिटिव रखिए। प्रॉब्लम है चली जाएगी, यकीन मानिए चली जाएगी अगर आप में हिम्मत है तो। सेकेंड पॉइंट है कि आप नेगेटिव लोगों से दूर रहिए। नेगेटिव लोग जो होते हैं वो ज़रूरी नहीं आपका बुरा चाहते हैं, वो हो सकता है आपका अच्छा भी चाहते हो, लेकिन वो इतना नेगेटिव बातें करते हैं कि आप खुद ही एक उस जोन में चले जाते हो, हाँ मेरी life में तो बहुत बुरा हो रहा है, अब तो ये अच्छा हो ही नहीं सकता। तो उन लोगों से दूर रहो थोड़े टाइम के लिए। वो लोग होते हैं जो आपको पुल डाउन करना चाहते हैं, तो उनकी बात मत सुनो, उनको सिर्फ ये बोलो। अगर आप उनको उल्टा ये बोलोगे कि हाँ अरे कोई बात नहीं, प्रॉब्लम आई है, ये ठीक हो जाएगा, we can do this, तो उनको भी लगेगा अरे you are very positive, तो they will stop talking that negative thing. Third point है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है गाइस। जब हमारे life में कोई भी प्रॉब्लम आनी शुरू हो जाती है तो हम सीधे से सबसे पहला एक क्वेश्चन पूछते हैं, why me, ये प्रॉब्लम मेरे साथ ही क्यों आनी थी।
गाइस, यकीन मानिए आपके life में जो प्रॉब्लम आई है वो बहुत ही बड़ी होगी, मैं मानती हूँ, लेकिन ये चीज़ आपको समझनी ज़रूरी है कि दूसरों के life में भी बहुत सारी प्रॉब्लम आती हैं। अगर अभी किसी की life सही चल रही है तो आगे होगी, या पहले कभी किसी के life में प्रॉब्लम रही होगी जिससे बाहर वो निकला होगा। तो ऐसा नहीं है life सिर्फ आपके लिए डिफिकल्ट है, life कभी ना कभी किसी ना किसी मोड़ पे हर किसी के लिए डिफिकल्ट होती है। तो ये क्वेश्चन मत पूछिए why me, आप क्वेश्चन पूछिए कि अब मैं इससे बाहर कैसे आऊं, how, not why. जो वाई का जो आप उसमें चले जाते हो ना, तो फिर you start thinking अरे मेरे संग ऐसा क्यों हो रहा है, मेरे साथ ही क्यों, मैंने तो किसी का बुरा नहीं करा। इसकी जगह पे पूछो कि मैं इससे बाहर कैसे आ सकता हूँ, मैं और क्या क्या कर सकता हूँ कि मेरी जो प्रॉब्लम है वो खत्म हो जाए। अगर आप एक ऐसे माइंडसेट के साथ में प्रॉब्लम का solution ढूंढना स्टार्ट करोगे तो आपको solution मिलेगा। अगर आप वाई के चक्कर में फंस जाओगे तो फिर आप यकीन मानिए कि आप solution से नहीं ढूंढ पाओगे और आप उस प्रॉब्लम से बाहर नहीं आ पाओगे। सो ऑलवेज ऑलवेज आस्क कि how, never ask why, जिससे कि आप उस solution तक बहुत ही जल्दी पहुंचो और बहुत ही पॉजिटिव माइंडसेट के साथ पहुंचो। life में जब कभी भी कोई भी प्रॉब्लम आती है तो सबसे ज़्यादा मैटर करता है कि आप उस सिचुएशन को कैसे रिस्पॉन्ड करते हो। कई बार ऐसा होता है कि एक प्रॉब्लम आई, आपने उस पर इतना नेगेटिव रिस्पॉन्स दिया कि वो प्रॉब्लम और बढ़ जाती है। अगर आप वहीं उसी समय सोच के 2 मिनट बैठो और उसको सोचो कि अरे मैं इसका solution कैसे निकाल सकता हूँ, तो आपकी आधी प्रॉब्लम वहीं खत्म हो जाएगी। So what matters most is how do you respond to your problem. जो फर्स्ट रिएक्शन आपकी प्रॉब्लम के लिए आता है that really really matters a lot. और किसी भी प्रॉब्लम से बाहर निकलने के लिए सबसे सबसे इम्पोर्टेंट होता है आपका will power. अगर आपका will power strong है तो आपको उस solution से बाहर आने के लिए कोई नहीं रोक सकता। और आपको अपने मन में ये समझना बहुत ही ज़रूरी है कि ये एक टेम्पररी फेस है। मेरी life में हमेशा प्रॉब्लम नहीं रहेगा, पहले भी नहीं था, आगे भी नहीं रहेगा। I can do this. अगर आप अपने आप को मिरर में देख के ये बात बोल सकते हो, I can do this, so you can do this guys. तो अपने आप पे विश्वास रखिए और अपने आप को ही बोलिए। अगर आपको किसी बाहर वाले से सुनने की जरूरत है कि आप ये कर सकते हो, तो this is not going to help in long run. अपने अंदर एक motivation पैदा करो। Self motivation is the best motivation. अगर आप अपने अंदर अपने आप को समझाओगे कि हाँ मैं ऐसा कर सकता हूँ, तो यकीन मानिए आप ऐसा कर सकते हो। ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होती जिसका कोई solution नहीं है। अगर आप साथ में बैठो अपनी family के, फ्रेंड्स के, तो कोई ना कोई हल जरूर निकल जाता है। बस उस समय जरूरत होती है थोड़े से संयम की और थोड़े से strong रहने की मेंटली।
तो मैं आशा करती हूँ आपकी life में जो भी प्रॉब्लम है वो बहुत ही जल्दी खत्म हो जाए, आप बहुत ही हैप्पी फेज में अपनी life के वापस आ जाए और आप अपनी इस प्रॉब्लम को बहुत ही strong माइंडसेट के साथ फाइट करोगे और बहुत ही अच्छे तरीके से इस प्रॉब्लम का solution निकालोगे। अगर आपको लगता है इस वीडियो ने आपको हेल्प किया हो तो मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। और अगर आपको लगता है वीडियो किसी और को हेल्प कर सकता है तो इस वीडियो को आगे शेयर करना ना भूलिए। Thank you so much for watching. Till then, bye bye.